आज हम बनाएंगे वेज मंचूरियन मोमो, जिससे कि आपकी एक बार में ही अच्छे मोमो बनकर तैयार हो जाएगी।
वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। तो चलिए फटाफट रेसिपी को शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है मैदा और इसमें हम डाल देंगे one and half teaspoon refine oil. तो इसमें हम ऐड कर देंगे अब एक चौथाई चम्मच नमक और इन दोनों को अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है ताकि आटे में बिल्कुल अच्छे तरीके से कोने-कोने तक ये चल जाए। और यहाँ पर मैंने नॉर्मल पानी लिया है, ना ज़्यादा ठंडा ना ही गर्म। तो अब इसी पानी से हमें इसे का एक डो बना लेना है। तो डो हमें तैयार करना है बिल्कुल सॉफ्ट, मतलब जैसे हम रोटी का आटा गूंदते हैं वैसे नहीं, उससे थोड़ा सा कड़क। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ, ये मैंने डो को इकट्ठा कर लिया और थोड़ा सा पानी डालकर और इसे अच्छे तरीके से हम मसल लेंगे। और ये देखिए इसे हम दो से तीन मिनट के लिए ऐसे मसल लेंगे ताकि जो हमारा आटा है वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए अच्छे से। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से हो जाएगी आटा। तो अब हम इसमें क्या करेंगे कि एक चम्मच रिफाइंड ऑयल इस पर डालकर आटे पर और चारों तरफ से अच्छे तरीके से तेल में हम इसे फैला देंगे और इसे कवर कर देंगे। अब कवर करके हम इसे छोड़ देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन में डाला है दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल और तेल को हम गर्म होने देंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है हरी मिर्च, अदरक, लहसुन बारीक कटी हुई और यहाँ पर एक बारीक कटी हुई प्याज और ये मैंने ले लिया है बंद गोभी जिसे मैंने कस लिया है। तो लहसुन और अदरक और हरी मिर्च तीनों को हम अच्छे तरीके से थोड़ा सा हम भून लेंगे तेल में ताकि इसका जो फ्लेवर है अच्छे तरीके से तेल में वो चला जाए। और इसे थोड़ा सा भून लेने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो ध्यान रखना है हमें कि सारी सब्जियों को हमें भूनना नहीं है ज़्यादा देर तक, बस हल्का सा इसे सौटे कर लेना है। तो मैंने इसमें डाल दिया है बंद गोभी और इसमें स्वादानुसार हम नमक ऐड कर देंगे। और यहाँ पर मैंने लिया है वन चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर और वन चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। अगर आप तीखा खाना कम पसंद करते हो तो लाल मिर्च पाउडर स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने डाला है एक छोटा चम्मच सोया सॉस और यहाँ एक चम्मच टमाटो केचप। तो ये जो हमारा मसाला है वो बिल्कुल स्पाइसी बनने वाला है और बस इसे मिक्स करके हम फ्लेम को बंद कर देंगे। और यहाँ हमारा आटा भी बिल्कुल सेट हो चुका है। तो इसे हम एक बार और अच्छे तरीके से मसल लेंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से हमारा आटा हो जाएगा बिल्कुल सॉफ्ट। तो यहाँ पर जो हमने फिलिंग बनाई है स्टफिंग भरने के लिए, तो सब्जियों को हमें ज़्यादा भूनना नहीं था, बस थोड़ा सा हमें सौटे कर लेना था, बस एक से डेढ़ मिनट के लिए। वैसे तो कई लोग सब्जियों को भूनते नहीं हैं, इसे कच्चा ही यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पर सब्जियों को अच्छे तरीके से भून लेने से इसका कच्चापन दूर हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर पूरी से भी छोटी-छोटी लोई बना ली है और इसे सूखे मैदे में लपेट कर इसे बेल लेना है। तो इसे बेलना है, बिल्कुल पतला बेलना है ताकि ये जो आर पार दिखने लगे।
तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप मोमोज बनाकर देखें, आपकी मोमोज एक बार में ही बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। और ये देखिए, बिल्कुल इसे बेल लेना है, बिल्कुल पतला बेल लेना है। जब आप इसे बेल लेंगे ना तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि ये बिल्कुल सही बेली हुई है। अब यहाँ पर भर भर के स्टफिंग डालना है, कंजूसी बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि हम इसे घर पर मोमोज बना रहे हैं। और बस स्टफिंग भर कर चारों तरफ पानी लगा देना है पूरे में। और बस इसे एक एक प्लेट लगाकर चारों तरफ से इसका जो मुंह है वो बंद कर देना है। तो मैं बिल्कुल धीरे धीरे दिखा रही हूँ कि किस तरीके से करना है। बस एक जगह पर प्लेट कर कर चारों तरफ से प्लेट को हमें बंद कर लेना है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से जब आप बनाएंगे तो वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और इसका शेप भी बिल्कुल मोदक जैसा हो जाएगा। ये देखिए, बस एक तरह से पकड़ लेना है और चारों तरफ से प्लेट को धीरे धीरे लेकर एक ही जोर पर इसे अच्छे तरीके से बंद कर देना है। और जब सारे इकट्ठे हो जाएंगे एक तरफ तो इसके ऊपर का जो एक्स्ट्रा पार्ट है आप इसे निकाल भी सकते हैं, नहीं तो इसे में आप दबा सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से इसे आप निकाल भी सकते हैं, नहीं भी निकाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्या क्या है कि डिज़ाइन दे दिया है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से प्रेस करके। और देखिए फ्रेंड्स कितनी सुंदर लग रही है हमारे मोमोज। ये देखिए लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी। तो बस ऐसे ही करके हम मोमोज बना लेंगे। तो मैं देखिए आपको और भी बहुत आसान तरीका बता रही हूँ। बस वही काम करना है, स्टफिंग डालना है और चारों तरफ पानी लगा देना है। और जैसे हम गुजिए का शेप बनाते हैं ना, वो बिल्कुल वैसे ही हमें कर देना है। ये देखिए, और बस इस तरीके से चिपका देना है और करना कुछ भी नहीं है। इस बस इस पूरी को हमें उठा लेना है और इसके दोनों कोनों को हम अच्छे तरीके से एक दूसरे में चिपका लेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरीके से इस कॉर्नर को उस कॉर्नर से हमें चिपका लेना है और इसे प्रेस कर दे ताकि ये इसे हम स्टीम करें तो ये फटे ना, ये छूट ना जाए। ये देखिए बिल्कुल बढ़िया और बहुत ही आसान, ये वाला आसान बहुत है बनाने में। और ये देखिए बिल्कुल हमारे बनकर तैयार हो गई है। मैं आपको एक और मोमोज बनाने का तरीका बताती हूँ। बस उसी तरीके से स्टफिंग भर लेना है और चारों तरफ पानी लगा लेना है। और ये देखिए जो हमने प्लेट बना रहे हैं, बस इसे आधा प्लेट बनाना है। ये देखिए, और आधा प्लेट बनाने के बाद ये जो बचा हुआ था खाली पोर्शन, इसमें हमें चिपका देना है। तो आप देख रहे हैं वीडियो से। और ये जो किनारे की तरफ ज़्यादा बचा हुआ है तो क्या करेंगे कि इसे भी हम प्लेट बना देंगे। ये देखिए जहाँ जहाँ छोटा हुआ है वहाँ वहाँ हम प्लेट बना देंगे। और ये देखिए ये हमारा बिल्कुल मोमोज बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स इसमें से आप जो भी डिज़ाइन बनाना चाहते हैं वो आप बना सकते हैं अपने तरीके से।
और अब हम कढ़ाई में यहाँ पर एक गिलास पानी डालकर इसे हम खौलने देंगे। बिल्कुल गर्म होने देना है, बिल्कुल खौल देने जाना है। अब स्टैंड रखकर हम इसमें जो आटा चालने वाला जो चालन होता है उसमें हम इसे स्टीम करेंगे। और बंद गोभी का जो ऊपर वाला पार्ट होता है उसे आप फेंके ना, इस पर अच्छे तरीके से फैला दें। और इसमें हमने क्या किया है कि थोड़ा सा रिफाइन ऑयल पत्ता गोभी पर डाल दिया है ताकि जब हम मोमोज को स्टीम करें तो वो चिपके ना। और यहाँ पर आप मोमोज को थोड़ा थोड़ा स्पेस पर डालें, क्योंकि momo जो है पकने के बाद फैलती है। ये जो साइज़ में छोटी लग रही है वो साइज़ में बड़ी हो जाएगी। ये देखिए। और अब हम क्या कर देंगे कि इसे हम ढक देंगे। अब इसे ढकने के बाद हमें इसे स्टीम करना है पंद्रह मिनट के लिए। तो मीडियम फ्लेम पर इसे पंद्रह मिनट के लिए हम स्टीम कर देंगे। और पंद्रह मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर देखेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इसे स्पेस में रखा था और ये देखिए चारों तरफ से बिल्कुल एक जैसा हो गई है और बड़ा बड़ा हो गई है। तो बस, और इसके मैं पहचान बता देती हूँ कि आपको कैसे पता चलेगा कि momo हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो जो अंदर के स्टफिंग है वो बिल्कुल बाहर दिखने लगेगी, ये देखिए इस तरीके से। तो इस तरीके से हो जाए तो समझिए कि हमारा momo बनकर तैयार हो गया है। बस इसे हम प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो हम यहाँ पर पैन में एक चम्मच ऑयल डालकर यहाँ पर अदरक, लहसुन और थोड़ी सी प्याज कट करके हमें डाल देना है। तो पहले यहाँ पर थोड़ा सा लहसुन और अदरक को थोड़ा सा भून लेना है, फिर यहाँ पर बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। अब प्याज के हल्का सा सौटे करने के बाद यहाँ पर एक चम्मच सोया सॉस और यहाँ पर दो चम्मच टमाटो केचप और यहाँ एक चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस। सारे सॉसेस को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो आप पानी उसी हिसाब से डालें जितना आप ग्रेवी रखना चाहते हो। और हाँ, यहाँ पर आप कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, जिससे कि क्या होगा कि आपकी जो ग्रेवी है वो गाढ़ी बनेगी। तो यहाँ पर आप स्वादानुसार नमक ऐड कर दें और थोड़ा सा इसे हम पकने देंगे सॉस को। और एक मिनट के बाद हम सारे momo को डाल देंगे इसमें। और जैसा कि मैंने कहा कि आप ग्रेवी अपने अनुसार रख सकते हैं, तो मैंने यहाँ पर थिक रखी है। आप ग्रेवी यहाँ पर कम या ज़्यादा अपने अनुसार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर momo को ड्राई ड्राई बनाया है, बस सॉसेस में अच्छे से कोट करके। और बस इसे मिक्स करने के बाद ये जो हमारा veg मंचूरियन मोमो है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। इसे हम प्लेट में सर्व कर लेंगे। तो ये जो momo है वो बिल्कुल गरम-गरम ही अच्छी लगती है, इसे ठंडा करके बिल्कुल ना खाएं, गरम-गरम में खाएं, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और देखिए मैं यहाँ पर आपको तोड़ कर दिखा रही हूँ इसके अंदर का टेक्सचर बिल्कुल बढ़िया तरीके से पक गई है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।